अब हम बात करते हैं नेक्स्ट सब टॉपिक की, जिसका नाम है Artistic and Aesthetic Considerations के। अब हमने बार ग्राफ तो बना लिया, पर वो देखने में भी अच्छा लगे, उसके लिए क्या कर सकते हैं। In addition to these step described in the previous section, पिछले सेक्शन में जो हमने स्टेप्स बताए हैं उनके अलावा there are also some other more artistic and aesthetic aspect one can consider. इनके अलावा भी और बहुत सारे Artistic, यानी कि जिसकी वजह से मेरा बार ग्राफ सुंदर दिखे, वो भी बहुत सारे तरीके हैं जब हम प्रिपेयर कर रहे हैं अपने डेटा को और इंटरेस्टिंग वे में हम उसको प्रेजेंट कर सकते हैं। First we making a visual representation of data such as pictograph और bar graph. It is important to make it fit in the intended space. जब भी बार ग्राफ या पिक्टोग्राफ बना रहे हैं तो जितना स्पेस आपको दिया पहले तो बात उसमें ही फिट करना है उसको, ऐसे बहुत बड़ा पेज पे हो जाए तो उसको ध्यान रखना है। This can be controlled. Example, इसको कंट्रोल कैसे करेंगे भाई, उतने ही स्पेस में आए, कैसे कंट्रोल करना है? By choosing the scale appropriately. जो स्केल है वो हमको ध्यान से देखना है कि भाई एक स्टूडेंट को एक यूनिट रखना है या पाँच स्टूडेंट को एक यूनिट रखना है, वो ध्यान से देखना है। As we have seen earlier, it is also desirable to make the data presentation visually appealing. उसको हमें ऐसा भी बनाना है कि वो देखने में अपीलिंग हो, एकदम सुंदर लगे, एंड ईजी टू अंडरस्टैंड, और उसको समझना भी आसान हो। So that the intended audience appreciate the information being conveyed, ताकि जो ऑडियंस है वो उस इन्फॉर्मेशन को समझे जो उसे बताई गई है। उसके लिए फिर से हमारे पास में एक एग्जाम्पल दिया है। Let us consider an example. Here is a table naming the tallest mountain of each continent along with height of each mountains in metre. यहाँ पर हमको उन्होंने बहुत सारे कॉन्टिनेंट और उसमें जो माउंटेन है सबसे ऊंची वो दी हुई है। जैसे, अ, एशिया की सबसे ऊंची माउंटेन एवरेस्ट है जिसकी हाइट 8848 मीटर्स है। ऐसे साउथ अमेरिका के लिए ये है, नॉर्थ अमेरिका के लिए ये है। ऐसे सारे कॉन्टिनेंट्स की जो है सबसे ऊंची माउंटेन्स दी है। अब इसका क्या करना है, how much taller is Mount Everest than Mount Kosciuszko. तो एक माउंटेन से दूसरा माउंटेन कितना ऊंचा है। Are Mount Denali and Mount Kilimanjaro were different in height. क्या जो दो माउंटेन है उनकी हाइट सेम है या डिफरेंट है। This is not so easy to quickly discern from large table of number. अगर बहुत सारी ऐसे मेरे पास बड़ी बड़ी टेबल हैं तो उसमें इतनी आसानी से तो पता कर नहीं सकते हम। As we have seen earlier, जैसा कि हमने पहले देखा है, we can convert the table of numbers into bar graph. लेकिन इस टेबल को हम बार ग्राफ में कन्वर्ट कर सकते हैं as shown on the right. Here each value is drawn at a horizontal box. जैसे अभी मैं आपको दिखाऊंगा उन्होंने क्या किया, पहले वैल्यूज को हॉरिजॉन्टल बॉक्स पे लिखा। These are longer और shorter depending on the number of representation. जितनी नंबर रिप्रेजेंटेशन है उस हिसाब से छोटे या बड़े हो सकते हैं। This makes it easier to compare the heights of all these mountains at a glance. अभी देखिए उन्होंने यहाँ पर बनाया, हम सारी माउंटेन्स के नाम कहाँ पर लिख दिया उन्होंने, यहाँ पर लिख दिया माउंटेन्स के नाम, और इधर लिख दिया नंबर 1000, 2000, 3000, 4000, 5000। अब जो भी माउंटेन जितनी लंबी है उसको उसी नंबर के हिसाब से उन्होंने उतना ही लंबा उसका बार यहाँ पर आपको दिख रहा होगा बना दिया है।
आगे, आगे देखिए, however since the boxes represent heights it is better and more visually appealing to rotate the picture. अब, अब तक तो जो बार ग्राफ बनाए थे वो तो हमने सीधे वर्टिकल खड़े हुए बनाए थे, लेकिन यहाँ पे क्या है, हमने उसको हॉरिजॉन्टल बनाया। अब भाई माउंटेन तो ऐसे सीधे खड़े होते हैं तो बार ऐसे हॉरिजॉन्टल क्यों बनाए, वो तो बात आपकी ठीक है, लेकिन ये देखने में ज़्यादा अपीलिंग है। A bar graph with vertical bars is old called column bar. अगर मेरे बार ग्राफ में जो बार्स हैं या डंडे हैं वो वर्टिकल हैं, उसको क्या कहते हैं, कॉलम ग्राफ कहते हैं। और ठीक है, columns are the pillars you find in building that hold up the roof. Columns क्या होते हैं, बिल्डिंग में वो पिलर्स लगे होते हैं जो, उनको कहते हैं columns. Below is a column graph for our table of tallest mountain. नीचे एक उन्होंने ग्राफ दिया है, ये क्या रिप्रेजेंट करता है, कॉलम ग्राफ बताता है ये उसी चीज़ के लिए, माउंटेन्स के लिए। From this column graph it become easier to compare and visualise the height of mountain. इससे हम विजुअलाइज कर सकते हैं कि कौन सी कितनी ऊँची माउंटेन और कितनी छोटी माउंटेन है। आगे देखिए, in general it is more intuitive, suggestive and visually appealing to represent heights. अभी ऐसे देखना और ज़्यादा आसान हो गया है, समझ पा रहे हैं, विजुअली आसान है उसको देखना। That are measure upward from the ground, कि वो ग्राउंड से कितनी ऊँची हैं। Using bar graphs that have vertical bars और column, similarly length that are parallel to the ground, distance between location, जैसे अगर हमें डिस्टेंस नापनी है किसी की अर्थ की एक जगह से दूसरी जगह की, are usually best represented during bar graph with horizontal bars. तो अगर हमें डिस्टेंस मापनी है तो उसके लिए हम क्या हॉरिजॉन्टल बार्स वाला भी यूज़ कर सकते हैं।